नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ nokia 2.4 है आपके पास, 2.3 है या कोई और मॉडल है, तो यहाँ पे आप caller id and spam की setting kaise कर सकते हैं। caller id and spam एक तरह का ट्रू कॉलर होता है जो इनबिल्ड होता है आपके मोबाइल में, जो फ्रॉड कॉल और spam call वगैरह से आपके फ़ोन को प्रोटेक्ट करता है। तो इसके लिए आप चले जाएंगे डायलर पे। डायलर पे जाने के बाद यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे जाना है और सेटिंग पे जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको caller id and spam का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे, ये आपका ऑन रहेगा। तो यहाँ पे आपका जो caller id है वो देख के और जो भी बिजनेस कॉल वगैरह होती है आइडेंटिफाई करके आपके फ़ोन पे आती है। और फ़िल्टर spam call को ऑन कर देंगे तो जो सस्पेक्टेड नंबर होते हैं, spam call होते हैं, वो अलग से छट जाते हैं और बैकग्राउंड में ही ब्लॉक हो जाते हैं, आपके फ़ोन तक नहीं आते हैं, ठीक है। और वेरीफाइड कॉल को ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आपको एक परमिशन मांगेगा, तो वेट कर लेंगे, येस I am इन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे वेरीफाइड कॉल मैंने ऑन कर दिया है। इससे क्या होगा, जो भी आपके कॉल्स आएंगी वो वेरीफाई होके आएंगी। अगर बिज़नेस पर्पस के लिए है, जैसे ट्रू कॉलर वगैरह पे आती है, तो बाकायदा एक रीज़न के साथ कॉल आती है बिज़नेस पर्पस के लिए या फिर स्पॉन्सरशिप के लिए या फिर जो आईडी ऐड वगैरह करते हैं ना, उनकी रीज़न के साथ आपकी इनकमिंग कॉल आपको शो होती है, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे caller id and spam की setting कर सकते हैं, ट्रू कॉलर की तरह काम करता है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।